मुझूरा आज के हम एक रेसिपी दियनस्ती एकामन माय रेसिपी मेरी मिम्मी की रेसिपी है और इसको बेंगॉली में हम लोग बोलते हैं काकरॉल ओत्वा घी कॉरोला एंड हिंदी में इसको शायद बोलते हैं कंटेल तो इसके बहुती सुंदर सा फ्राय बनता है ये आप द और इसका तोरा से चम्मच से या चू या कोई भी छूडी से इसको धिसको निकाल लेंगे ठीक है। उसके बाद इसको हम बॉइल जाए इसको अन्दर का सीथ को निकाल लेना है। मैं आपको दिखा रहे हूं हमने यहां पर कड़ाई चड़ा दिया है कोड़ाई बोशी दिए इसमें हमने जस्ट दो चमच के करीब तेल डाला है एकदम बहुती कम पॉय चाहिए होता इसमें ज्यादा नहीं चाहिए यह हम बना रहे हैं स्टफिंग जो उस करेला के अंदर हम स्टफिंग हम बना रहे हैं स्टफिंग के राना नो प्रोथो में आपको दें रहे हो ट्याज कुछी कि इसमें हम पहली स्टम बारिक काटि हुई श्लिक ब्रावन भूं अब उस उसमें चीजा डालेंगे है जोचेंही र Cor buscar स्ट में शलोँ हा एक करान इसमेंज़ सर्षी ब इसका पेस्ट डालके इसको हमने भून लिया है अब इसको भूनेंगे इसमें हमने होरा सा शक्कर ठोरीशी साल्ट एंड टमरीच पाउडर डालके इसको हम फोरा सा चला लेना है स्टाफिंग तो मां के तो एरी कोर्ता हवे एक चामोच पस्त बा来ना शोषे, अम कोर अपरो और काचलोंका एक्टा शादमतू नूर मिष्टी रह भोलूत। तो यह जो कंडेल है इसके लिए एक चमच सरसो एक खस खस और एक हरी मिच्छ और इसमें जाएगा आपका नमक खल्दी साधन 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 वह मिला कि उसका पेस्ट बना लेना है उनके। तो अगर आप एक बना रहा है तो एक चमच एक चमच जाएगा। इस सब से आप जितना ज्यादा कॉंटिटी के बनाओगे उसी सब से उसका पेस बना लेना हो। अब यह हम इसका stuffing मनाते हैं, stuffing भढते हैं, एसे हम ले लेंगे एक कंडील को ले लेंगे और इसको ना यह stuffing को ऐसे दबा दबाके इसके अंदर इसको भढ देना है, बहुत ही अच्छे देलिगे सी एक घी करोलाटार मुद्धे इस चपिंटा एवाबे एक्टु चेपे चेपे पुरो गोले दिता हागे दोस्तों अभी इसका एक बैटर दनानी होगी जिसमें हमने यह पे लिया है बेशन और बेशन के साथ इसमें थोरी से नमक हली यह मिला लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए एसर पेशनकी त्फे एस से एखान आमरी आकता 200 बैटर बानी इनी ची है शेकान्य 200 डिवाधे przedोले ले शेकाने एक्टु फानी नूम डिये ची यारेलेटाा एडूम हबे है माने खुब रनी हबेला एक्टे एरोटन तोयली तो चोल्नु नेवर एटेक्ट आम्रा फ्राइ कोड़िए अम्रा फ्राइटा बानानों जोन्नों कड़ाई बुशे तेल दीदीछी तेल टा गड़ुम होएगा छे ग्यास टामी सीमे कोड़िए दीलाम इवार एजे बैटाक्टामी बानिये छिलाम इबैटारें मोद एटके पुरो डिप कोरें इटाके फ्राइ कोटता हावें तेल गरम हो जाने के पाद बाद यह जो बैटर हमने बनाए हुए थे इसमें यह कंटिल को कोट करके इसकी फ्राइ करनी है एक तरफ जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तभी इसको पल्टा के दूसरे तरफ भी ऐसे फ्राइ कर लेना है एक टादी गोल्डन ब्राउन होए गाले तार पोड़ी उन्हों एक टादी कामड़ा अबर फ्राइ कोड़वो मोंदूर तोईडी होए गाचे आमादे घी कोरोलार प्राइ एक एरोकम देखते होए छे घीशोन प्रिस्पी आपनारा बुद्धी पाठ्छेन घीशोन शुंदव देखते जूटो घीए केबबे घीप प्राई कोड़े निठागे एक ब्राउन तालर कोड़े बादे मेरी कोड़े चाश्यासि कीजिए आप अच्छ अच्छ लिगा रेकिपी काश प्राई कीजिए तो जोस्तों यह बन भी हमारी तोड़े के लिग काशले कि इसको आप कोड़ी स्नैक ऐसाब से खासकते हो नहीं अच्छा ऐसे golden brown करते हम इसको fry कर गिया है यह बहुत ही टेस्टी होता है प्रस्ट मी और मैं सबको को दूँ की एक बार यह रेसिपी प्राइब कीजिए बहुत ही अच्छा लगा और अगर अच्छा लगा रेसिपी को क्या करना है पता ही आपको लाइक सब्सक्राइब और शेर थैंक यूज